नमस्ते दोस्तों, कैसे हैं आप सभी? Gardening with Neelam में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, आज मैं आपके साथ अपने जितने भी डीआईवाई हैं या फिर कबाड़ से जुगाड़ करके मैं जो गार्डनिंग करती हूँ आपके साथ शेयर करूँगी। बहुत कम बचत में हम गार्डनिंग कर सकते हैं। अपने जितने भी कबाड़ होते हैं उनको फेंकना नहीं चाहिए, उनका यूज करना चाहिए। तो ज़्यादातर मेरा समझ लीजिए कि गार्डनिंग में सारे waste material ही यूज़ होते हैं। आप देख ही रहे हैं, ये एक कंटेनर है, उसको भी काट करके मैंने इसमें चाइनीज़ एवरग्रीन लगाया हुआ है और इसकी ग्रोथ आप देखिए कितनी अच्छी है। इसी में मैं ये देखिए, ये है ना ओल का पौधा निकाला है। जैसे कोई भी चीज़ होता है तो मैं एक क्यारी बनाई हूँ पीछे, उसी में मैं सब डाल देती हूँ। और ये देखें, जो वॉल पुट्टी थी, पेंट हुआ था घर, तो वॉल पुट्टी का बोरिया था, उसको भी मैंने ये डीआईवाई बना के, जैसे एक वो थी पाइप थी, उसी में मैंने ये जूट की रस्सी लपेट करके और उसी में ये मधुमालती का पौधा जो कि कटिंग से लगाई थी उसको भी लगा दिया था। ये इंजन ऑयल का कंटेनर है जो बेकार पड़ा था और उसको भी मैंने नीचे से होल बनाकर इसमें लगा दिया था। ये बहुत ही मजबूत है और इसको भी पेंट करना है, पेंट नहीं की हूँ तो इसमें लिली का प्लांट लगाया हुआ है जो कि बल्ब से लगता है। लिली का पौधा आप देख सकते हैं, इसमें इतना इसकी अच्छी ग्रोथ हो रही है। तो आप जो भी मटेरियल होते हैं ना, अपने घर के कबाड़ को फेंका मत करें और इसी तरह से गार्डन में यूज़ कर सकते हैं। और इस तरह से हम एनवायरनमेंट को भी अपना क्लीन करते हैं, सेव करते हैं। और अब और साथ साथ की जो बोरियां होती हैं, जैसे सीमेंट की हो गई, चावल, गेहूं, दाल की, इन सब बोरियों को भी ना फेंकें। ये तो मैंने ग्रो बैग बना लिया है और उसी में देखिए ये केला, कितना हेल्दी केला का पौधा है ये, इसकी मैं पूजा करती हूँ, इसीलिए इसको लगाया हुआ है मैंने। तो ये सब बहुत ज़्यादा जगह रहते हैं और हमको कम खर्च में ही सिर्फ ये आधे घंटे में मेरी ये दो बोरी तैयार हो गई थी, मैंने सिल लिया था। बहुत ही आसानी से ये तैयार हो जाता है। इसी में मैंने नारियल पानी पी करके उसको रखा हुआ है, उसका को उसको भी जब ये सूख जाएगा तो ये गार्डनिंग में यूज हो जाएगा। ये देखें, ये एक ये भी बोरी है जिसमें मैंने सीड से अनार लगाया था, उसको लगा दिया था। और ये एक किलो के पेंट का डिब्बा है जिसमें मैंने ये एवरग्रीन, चाइनीज़ एवरग्रीन प्लांट लगाया है। इसकी आप ग्रोथ देख सकते हैं, एक छोटे से पॉट में कितनी अच्छी ग्रोथ हुई है फ्रेंड्स। तो ऐसा नहीं है कि हम बहुत महंगे पॉट नर्सरी से ले आएँ या मार्केट से लाएँ, बस हमारे अंदर शौक़ होना चाहिए कुछ चीज़ों को, तो अपने आप हमको रास्ता मिल जाएगा। हमारे घर में बहुत सारी चीज़ें होती हैं। ये भी देखें, एक waste material ही है जिसको मैंने काट करके ये क्रोटन का प्लांट लगाया है। बिल्कुल क्रोटन का प्लांट ये आम की तरह लगता है, इतना बड़ा इसका प्लांट हुआ है। इसकी खूबसूरत पत्तियों को देखें कितना ही खूबसूरत लग रहा है।
तो ये पॉट इतना लंबा था तो मैंने इसको फेंका नहीं, नीचे अच्छे से होल बना लिया है, ड्रेनेज का ध्यान रखा है और उसके बाद इसमें बहुत ही हेल्दी सॉइल तैयार करके इसमें क्रोटन का प्लांट लगा दिए। ये करीब तीन साल से इसमें लगा हुआ है और ये जो पॉट है ये बहुत ही मजबूत है, ख़राब भी नहीं होता और सीधे इसमें बहुत ज़्यादा धूप नहीं आती है, एक दो घंटे की धूप इस पर लगती है। बैकयार्ड गार्डन का ये जो मेरा व्यू है सारा बैकयार्ड गार्डन का है। तो इसी तरह से ये देखें, एक ये है, ये तेल का डिब्बा था जिससे मस्टर्ड ऑयल आता है, उसी को मैंने काट करके ऊपर वाले को कुछ और प्लांट लगा दिया और इसमें मैंने ये नीम का पौधा लगाया है। और ये नीम का पौधा भी मुझे फ्री में ही मिला है, मेरे गार्डन में अपने आप ही उगाया था। मुझे लगता है ये चिड़िया जो बीट करती हैं वो उन्हीं के माध्यम से ये पौधा उग गया, तो उसको मैंने लगा दिया था। मेरे पास दो था, तो एक बंदरों ने तोड़ के ख़राब कर दिया है और इसको मैं कटिंग कर देती हूँ तो ये छोटे में ही बुशी हो जाएगा, अभी छोटा है ये। और ये देखें, एक आ, मैंने बोरी से ही एक ग्रो बैग बना के रखा है, तो उसमें मैं जो भी सॉइल बना करके रखती हूँ पौधों को लगाने के लिए वो इसमें रख रखा है मैंने। और जब ये ख़त्म हो जाएगा तो इसमें मैं पॉट वो भी प्लांट भी लगा दूँगी। तो ये देखें, ये झोला होता है जो सब्जी वाले झोले हम लोग ले आते हैं मार्केट से, हम लोग को मिलते हैं, उसमें मैंने एक प्लांट लगा रखा है। अब वो देखें ये हो गया है साल भर से ज़्यादा, तो अब ये धीमे धीमे ख़राब होने लगा है। तो इतने सारे हो जाते हैं तो फेंकने से अच्छा आप यूज़ कर लें। और ये देखें प्लास्टिक है, प्लास्टिक के अंदर मैंने ग्रो बैग बनाया हुआ है बोरी बोरी का, उसी में एलोवेरा लगा रखा है। तो ये प्लास्टिक का टूटा डिब्बा है, लेकिन उसी में मैंने इसको रख दिया तो सेफ़ रहेगा। और ये देखें ये वाइट सीमेंट की है, उसी में मैंने अमरूद का प्लांट लगाया है। ये अमरूद का प्लांट भी अपने से ही मिला, तो ये सारी चीज़ें फ्री में ही है फ्रेंड। फ्री का हमारा पॉट है, क्या ग्रो बैग है, फ्री का हमारा प्लांट है। तो हमें नेचर भी बहुत सारी चीज़ें अवेलेबल कराता है। जब हम गार्डनिंग करते हैं तो बहुत सारी चीज़ें फ्री में मिलती हैं। ये सीमेंट की बोरी है, इसी में मैंने ये लिली का प्लांट लगाया है। तीन से चार बल्ब बल्ब लगाया था मैंने, क्योंकि मेरे पास बहुत ज़्यादा हो गया था, तो मैंने सोचा कि कुछ को अलग कर दूं और उसको गमले से अलग मैंने इस बोरी में लगा दिया। तो इसकी भी ग्रोथ आप देखिए बहुत ही अच्छी हुई, जबकि ये पेड़ों की छाँव में है। बैकयार्ड गार्डन में तीन से चार आम के पेड़ हैं और यहाँ पे बंदर बहुत ज़्यादा आते हैं, तो मैं यहाँ पे बहुत ज़्यादा प्लांट्स नहीं रखती हूँ क्योंकि पूरे बंदर तोड़ डालते हैं। ये देखें आ, मैंने गमले में लगाया था कटिंग से ये गिलोय का पौधा, तो उसको मैंने सोचा कि पेड़ के नीचे लगा दूं जिससे ये पूरी पेड़ पे फैल जाएगा। गमले में उतनी अच्छी ग्रोथ हो नहीं रही थी और उसके लिए मुझे पूरा आ, कोई सहारे देने के लिए कुछ मिल नहीं रहा था कि मैं सहारा दूं, लेकिन पेड़ पर जाएगा तो बहुत अच्छा होगा। और ये देखें, ये भी ग्रो बैग मैंने खुद से ही बनाया है बोरी से, और इसमें बुशी टिकोमा का प्लांट लगाया हुआ है। आप देख सकते हैं इसकी ग्रोथ इतनी अच्छी है, गमले से भी बहुत अच्छी होती है। जो हम लोग ग्रो बैग या तो मार्केट से लेते हैं, नर्सरी से लेते हैं, या फिर जो हम लोग खुद से बोरियों में या खुद से सील करके बना लेते हैं। आप नहीं सीलना चाहते हैं तो सीधे ऐसे बोरियों में भी, और बोरियों में नीचे में बहुत सारा पत्ते, मिट्टी और ये जो वेस्ट होता है वो डाल करके फिर ऊपर से मिट्टी डाल देती हूँ, तो नीचे नीचे कंपोस्ट भी बनता रहता है और हमारा पौधा भी तैयार हो जाता है। इस तरह से हमारे बहुत सारे फ़ायदे होते हैं इस तरह के, और पौधों को भी बहुत सारा स्पेस मिल जाता है उनकी जड़ों का विकास होने के लिए। तो आप देख सकते हैं ये टिकोमा का पौधा कितना खूबसूरत फूल इसमें निकले हुए हैं, रोज़ ही इसमें इतने सारे डेली फूल खिले रहते हैं। तो यहीं पे देखें, ये भी कटिंग से लगा हुआ मेरा चंपा का प्लांट है, और ये मैंने ऑयल टीन होता है ना जो आता है, उसी में मैंने लगा दिया था कटिंग, और इसकी इतनी अच्छी ग्रोथ हुई है। और इसी की कटिंग ले लेकर के मैंने दो से तीन प्लांट और तैयार किए हैं। ये देखें, चंपा का फ्लावर येलो कलर का है। ये ये कटिंग से बड़े ही आराम से ये पौधा लग जाता है, और इस समय लगाएंगे तो और भी आराम से लग जाएगा। और यहीं पे देखें, ये पर्पल हार्ट का पौधा है। ये सभी पौधों को मैंने बोरी से और waste material से बनाया हुआ है। तो इस तरह से आप भी किसी चीज़ को फेंके ना, सब चीज़ का इस्तेमाल गार्डनिंग बड़े आराम से हो जाता है। हमको प्रोफेशनली इनको शो ऑफ नहीं कराना है, हमको बस अपना शौक़ पूरा करना है। हमको अपने पौधों को अच्छा एनवायरनमेंट देना है, ऑर्गेनिक तरीके से गार्डनिंग करनी है। ये एक से दो साल तक आराम से बोरी चल जाती है। तो मैंने तो एक जो है ग्रो बैग बनाया है, उसमें मैंने ऊपर से कपड़ा लगा दिया है, बच्चे की पैंट जो यूनिफॉर्म वगैरह होती है। तो आप देखें इसमें कितना ज़्यादा स्पेस है, ये पूरा कितनी अच्छे से इनकी रूट फैलेगी। ये देखें, ये इसी ग्रो बैग की बात कर रही हूँ मैं। ये बाहर का जो बच्चों की यूनिफॉर्म की पैंट है और अंदर मैंने बोरी लगा रखी है, तो ये बहुत ही मजबूत हो गया है। ये तीन साल का मेरा पुराना ग्रो बैग है और छत पे ही रहता है, टेरेस पे ही रहता है। हाँ, वहाँ पर तेज़ धूप आंधी मतलब सारे मौसम को ये बेचारा झेलता है। और ये मेरा ये गुलदाउदी का पौधा है पिछले साल का, सर्दियों का, लेकिन इतनी अच्छी ग्रोथ हो रही है। अब वहीं पे ये देखें कितना सुंदर लिली का पौधा है। और जो ये हम लोग नर्सरी से पौधे ले आते हैं ना, तो जो ग्रो बैग होता है, कैरी बैग, उसी में ये मैंने लगा रखा है। और ये देखें, एक पॉट में आप एक से दो पौधे लगा करके बहुत अच्छे से उनकी ग्रोथ होने लगती है और आपको परेशान भी नहीं होना पड़ेगा नए पॉट के लिए। तो हम चाहें तो ना किसी भी waste material का आप गार्डनिंग में यूज़ कर सकते हैं। सारे पौधे बड़े अच्छे हेल्दी हो जाते हैं। आप ये देखिए, ये भी झोला है, सब्जी वाला झोला है। इसी में मैंने मॉस रोज लक्ष्मण बूटी को भी लगा रखा है और रेन लिली को भी लगा लिया है। तो जब हम कभी भी गमलों की रिपोर्टिंग करते हैं, किसी पौधे की रिपोर्टिंग करते हैं, तो उसमें बहुत सारे एक्स्ट्रा होते हैं, तो उनको कहाँ लगाया जाए, तो इस तरह से waste material में यूज़ कर सकते हैं। ये थर्माकोल का बॉक्स है, आ, कुछ आया था, सामान मंगाया था, उसकी पैकेजिंग में निकला था, जो कि देखिए यहाँ से टूट भी गया है। उठाने करने में इतने सॉफ्ट होते हैं ना, कभी-कभी टूट भी जाते हैं। वैसे तो बहुत हार्ड ही है ये, लेकिन ऊपर का थोड़ा सा वो ख़राब हो गया। और उसमें देखिए रेन लिली के बल्ब लगाए थे मैंने, जो कि और रिपोर्टिंग के दौरान जो इसकी उसमें बहुत सारे निकल आए, तो ये एक्स्ट्रा था। तो इस तरह से मैंने पाँच से सात बल्ब दो साल पहले लगाए थे रेन लिली के, और इस तरह से मैं बहुत सारे प्लांट तैयार कर सक कर ली हूँ। तो आप देख सकते हैं कि ऐसा नहीं है कि ग्रो बैग में जो है पौधे सर्वाइव नहीं करते हैं। आप देख ही रहे हैं मेरे पौधों की ग्रोथ कितनी अच्छी है, कितने खूबसूरत। आप देखिए, इसमें मैं ऑर्गेनिक ही डालती हूँ, जो भी फर्टिलाइज़र है या कंपोस्ट है, कोई भी मैं केमिकल यूज़ नहीं करती हूँ फ्रेंड्स, मैं आपसे बोल रही हूँ। और क्योंकि मुझे और केमिकल से बहुत ज़्यादा दिक्कत होती है, केमिकल मेरा मन नहीं करता है, मेरे पौधे ख़राब हो जाएंगे, तो इसलिए मैं ऑर्गेनिक ही चीज़ें यूज़ करती हूँ। किचन वेस्ट हो गया, दाल चावल सब्जी धोने का पानी, जो छिलकों को सड़ा करके पानी जो देती हूँ, वो सब इसी में डाल देती हूँ। ये भी थर्माकोल का बॉक्स ही है और आप आपके सामने ही आप देखिए कितनी अच्छी रेन लिली की ग्रोथ हुई है। रेन लिली जो होता है ना, ये बारिशों का पौधा होता है और बारिशों में इसकी बहुत अच्छी ग्रोथ हो जाती है। इस पौधे को आप ज़रूर लगाएं, एक से दो बल्ब भी लाएंगे ना तो उसकी बहुत अच्छी ग्रोथ हो जाएगी। मैं तो कबाड़ में बहुत कम चीज़ें देती हूँ कि मुझे लगता है सभी इस्तेमाल हो जाएंगे, क्योंकि हम लोग को बहुत सारी चीज़ों की ज़रूरत होती है। किसी में मिट्टी रखना है तो किसी में आप किचन वेस्ट रखना है, तो किचन वेस्ट भी मैं बोरियों में यूज़ कर लेती हूँ, और जितने भी मिट्टी होती है तैयार की हुई होती है वो सभी बोरियों में भर के रख लेती हूँ। तो इस तरह से बोरियों का भी बड़ा अच्छा इस्तेमाल हो जाता है। ये देखें मॉस रोज इस समय बहुत ही खूबसूरत इसमें फूल खिलते हैं। अभी धूप नहीं निकली है, रेन लिली तो फ्लावर खिल गए हैं, लेकिन ये बिल्कुल धूप निकलेगी तभी। ये भी कोल्ड ड्रिंक की बॉटल से बना हुआ कंटेनर है, ये देखें कोल्ड ड्रिंक की बॉटल का बना हुआ है, इसको काट के उसी में मैंने लगा रखा। और ये सालों साल ये बना रहता है क्योंकि इसी से कटिंग और सब जगह से तो मेरे ख़राब हो जाते हैं मॉस रोज, लेकिन इसको मैं छत पे ही रखी हूँ। और जब ये इसमें पानी भी काफ़ी दिन तक तो पानी नहीं पड़ा था जब मैं गर्मियों में बाहर गई थी, लेकिन फिर भी वो धीमे धीमे अपने को सर्वाइव कर लिया और उसी से कटिंग ले ले करके मैं फिर से सारे लक्ष्मण बूटी के पौधे तैयार कर ली हूँ। दोस्तों अगर मेरा वीडियो आपको यूज़फुल लगा हो, पसंद आया हो तो कमेंट करें और चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब प्लीज़ ज़रूर कर लें, लाइक करें, शेयर करें।
और हाँ, कोशिश करके कबाड़ को बाहर ना फेंकें, यूज़ कर लें उनको दोबारा।